तो आपका आज का क्वेश्चन है, Ram spend 66 two by three percent of his salary and able to save rupees twelve hundred per month, his monthly expenses in rupees is. आपके ऑप्शन है twelve hundred rupees, twenty four hundred, thirty six hundred and five thousand. तो guys, my name is Duggal and you are watching Duggal education. तो चलिए इस क्वेश्चन को शॉर्टकट वे से हम करते हैं जिससे कि आप ये क्वेश्चन बहुत ईजिली निकाल सकें। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले राम के पास जो राम ने स्पेंड किया है गाइस, वो है आपके पास sixty six two by three percent. सबसे पहले ये परसेंटेज आपको सॉल्व करनी है गाइस। तो ये है, जब आप 66 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 198 and 198 plus two is 200। तो ऊपर आ गया आपका 200 न्यूमरेटर में और नीचे जो परसेंटेज है 3 के बाद इंटू हंड्रेड होगी तो वो बन जाएगा 300। तो गाइज ये जो ज़ीरोज़ हैं आप इन्हें काट सकते हैं। उसके बाद जो ये 2 है ये आपका बन गया एक्सपेंडिचर जो राम ने खर्चा किया है अपनी सैलरी पर, और जो नीचे ये 3 है गाइज ये है इसकी इनकम। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले जो राम का एक्सपेंडिचर है यानी जो उसने खर्च किया है उसको आपको लिखना है कि वो कितने यूनिट है। तो गाइज ये है 2 यूनिट्स जो हमने सपोज कर दिया है यहाँ पर। एंड हम मान लेते हैं कि लेट जो राम की इनकम है, राम्स इनकम, वो है गाइज कितनी, वो है 3 यूनिट्स। अब आपको क्वेश्चन में गिवन है कि राम ने जो सेव किए हैं रुपीस वो कितने हैं, वो है 1200 रुपीस। तो अब इनकम और एक्सपेंडिचर में से आप सेविंग कैसे निकालेंगे राम की, तो वो कैसे आएगी सेविंग? अगर आप इनकम में से गाइस एक्सपेंडिचर को निकाल दोगे तो आपके पास सेविंग आ जाएगी राम की, जो है थ्री माइनस टू, तो ये आ गई 1 यूनिट। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में आपको क्या कहा गया है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन गाइस आपको कहा गया है कि राम ने कितना खर्च किया है अपने एक मंथ के उस पर। तो जो आपके पास ये 1200 है ये गाइस हो जाएंगे किसके इक्वल, एक यूनिट के इक्वल हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों सेविंग है। उसके बाद आपको निकालना था एक्सपेंडिचर। तो एक्सपेंडिचर में आपने देखा कि कितने यूनिट है, 2 यूनिट। तो आपको क्या करना है, 1200 को 2 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो आपके पास गाइस कितना आ जाएगा, 2400। तो यही है आपका राइट आंसर इस क्वेश्चन का। तो ये तो हुआ गाइस कि आपने ये क्वेश्चन कैसे निकालना है, कि लॉन्ग वे से आप कैसे, अगर आपको ना याद रहे तो शॉर्टकट में सिर्फ आपको ये करना है कि जो स्पेंड है, जो सैलरी है, नीचे वाली सैलरी है और ऊपर वाली एक्सपेंडिचर है, तो इनको माइनस करना है। और जो चीज़ आपसे पूछी है जैसे टू बाई थ्री है, ये हो गया एक्सपेंडिचर एंड नीचे वाला हो गया इनकम। तो एक्सपेंडिचर और इनकम में से आपने क्या निकाल दिया, सेविंग, जो कितनी है 1 यूनिट माइनस करके।
उसके बाद सिर्फ एक्सपेंडिचर लिखिए कि कितना आपसे पूछा गया है, किसके इक्वल है वो। सेविंग यहाँ पर थी 1200, तो एक्सपेंडिचर 2 यूनिट के इक्वल है, तो ये आ जाएगा आपका 2400। तो आप विद इन 10 सेकेंड्स के अंदर इस क्वेश्चन को निकाल सकते हो गाइस। तो गाइस आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा? अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like, share, comment and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you so much for watching.